नमस्कार, स्वागत है आपका मुद्दा में। मैं हूं Ramveer Shresth और आज हम बात कर रहे हैं नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर के लोकार्पण के अवसर पर। दरअसल ये देश के लिए एक पुनर्जागरण से कम नहीं है। ये भारत के अतीत को भारत के भविष्य से जोड़ने का एक सेतु भी है। हालांकि भारत के बारे में अगर हम बात करें, भारत में शिक्षा दीक्षा इन सब चीज़ों को लेकर बात करें तो दुनिया जब अज्ञान के अंधेरे में सो रही थी तब भारत में रिकॉर्ड ये कहता है कि करीब उनतालीस ऐसे विश्वविद्यालय जगमगा रहे थे और जिसे भी पता चल रहा था वो सब भारत की ओर इन विश्वविद्यालयों में अपनी शिक्षा दीक्षा लेने के लिए आते थे। और भारत की तरफ से भी कहा गया था, घोषित किया गया था कि एतत् देशे प्रसूतस्य सकाशागाद्र जन्मनः स्वयं स्वयं चरित्र शिक्षेरेण पृथ्व्या सर्वमानवः। ऐ दुनिया के लोगों, आप भारत आओ और अपने अपने चरित्र की शिक्षा लेकर के वापस जाओ ताकि दुनिया और ज़्यादा सुंदर और ज़्यादा बेहतर हो सके। हम जानते हैं कि इस समय में दुनिया भर के अंदर, मैंने खासतौर पर भारत के अंदर ऐसे उनतालीस विश्वविद्यालयों का जिक्र है जिनमें तक्षशिला, नानल, नालंदा, काशी, कांची, मथुरा, धन्य, वल्लभी, गौर, इस तरह के उनतालीस विश्वविद्यालयों का उस दौरान में जिक्र है। और बात आज अगर हम नालंदा की करें तो पाँचवीं शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी तक लगातार सात सौ साल तक शिक्षा का यह मंदिर लगातार यह अपनी जो मशाल है वो इसने जलाए रखी। और किस तरह से इसका योगदान रहा होगा जिसमें दस हजार स्टूडेंट बोर्डिंग मतलब छात्रावास के अंदर रह सकते थे, दो हज़ार शिक्षक रह सकते थे, जहां पर आ, जो आ, जो असम में आ, जो असम का राजा है वो चालीस कनस्तर घी के रोजाना इस आ, इस विश्वविद्यालय के अंदर छात्रों के और शिक्षकों की सेवा में भिजवाता था। मतलब यहाँ शिक्षा को लेकर के, ज्ञान के इन शिखर दीपों को लेकर के ये जलते रहें, इसके लिए कितनी रुचि रही होगी भारतीय समाज में, भारतीय मानस में। इसकी कुछ मैंने आपको बानगी मात्र कही है, बाकी तो हमारे जो अतिथि हैं वो हमें ज़रूर इन सारी चीज़ों के बारे में बताएंगे। लेकिन सबसे पहले देश के प्रधानमंत्री ने जो नालंदा का नया कैंपस है, जो नया परिसर है, इसके अतीत से फिर भविष्य की तरफ एक मार्ग दिखाता हुआ नालंदा और नालंदा का ये परिसर, उसकी ये झलकियां और देश के प्रधानमंत्री का क्या वक्तव्य है, पहले ये सब सुनते हैं और इसके बाद अपने मेहमानों के साथ रूबरू होंगे।
एक यूनिवर्सिटी कैंपस के इनॉग्रेशन में इतने देशों का उपस्थित होना ये अपने आप में अभूतपूर्व है। नालंदा यूनिवर्सिटी के पुनर्निर्माण में हमारे साथी देशों की भागीदारी भी रही है। मैं इस अवसर पर भारत के सभी मित्र देशों का, आप सभी का अभिनंदन करता हूं। मैं बिहार के लोगों को भी बधाई देता हूं। बिहार अपने गौरव को वापस लाने के लिए जिस तरह विकास की राह पर आगे बढ़ रहा है, नालंदा का ये कैंपस उसी की एक प्रेरणा है। साथियों, हम सभी जानते हैं कि नालंदा कभी भारत की परंपरा और पहचान का जीवंत केंद्र हुआ करता था। नालंदा का अर्थ है न अलम ददाति इति नालंदा, अर्थात जहां शिक्षा का, ज्ञान के दान का अविरल प्रवाह हो। शिक्षा को लेकर, एजुकेशन को लेकर यही भारत की सोच रही है। नालंदा ये केवल नाम नहीं है, नालंदा एक पहचान है, एक सम्मान है। नालंदा एक मूल्य है, नालंदा एक मंत्र है, गौरव है, गाथा है। नालंदा है उद्घोष इस सत्य का कि आग की लपटों में पुस्तकें भले जल जाएं, लेकिन आग की लपटें ज्ञान को नहीं मिटा सकती। नालंदा के ध्वंस ने भारत को अंधकार से भर दिया था। अब इसकी पुनर्स्थापना भारत के स्वर्णिम युग की शुरुआत करने जा रहा है।
साथियों, अपने प्राचीन अवशेषों के समीप नालंदा का नवजागरण, ये नया कैंपस विश्व को भारत के सामर्थ्य का परिचय देगा।
जाहिर तौर पर जो वहाँ पर नालंदा में आज से जो एक तरह से बारहवीं शताब्दी के आसपास हुआ, जो बख्तियार खिलजी ने वहाँ पर आगजनी की और जिससे वहाँ का पुस्तकालय महीनों तक धू धू करके जलता रहा, और जिस तरह से वहाँ पर लाखों पुस्तकें, ज्ञान के वो जो भंडार थे, जिस तरह से वो जलकर खाक हुए, और जिस तरह से देश के प्रधानमंत्री ने भी कहा कि वास्तव में वो अंधकार से भर दिया गया, उसकी क्षतिपूर्ति होना ये बहुत मुश्किल काम था। लेकिन साथ में ये भी एक उम्मीद होती है कि ज्ञान का एक दिया जो है वो हमारे जो शिक्षक हैं, प्रोफेसर हैं, उनके अंदर भी वो जो लगातार जल रहा था उससे फिर दोबारा से हमने चीज़ों को संजोने की कोशिश की, आगे बढ़ने की कोशिश की। इन्हीं सब विषयों को लेकर के हमारे साथ जो मेहमान जुड़े हैं उनका परिचय मैं आपसे सबसे पहले कराता हूं। हमारे साथ अभय कुमार सिंह हैं, आप Vice Chancellor हैं इस यूनिवर्सिटी के, आपका बहुत बहुत स्वागत है Sansad TV में। आ, हमारे साथ Vinay Sahasrabuddhe हैं, आप पूर्व सांसद हैं और पूर्व अध्यक्ष भी हैं ICCR के, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और यहाँ पर आ, प्रोफेसर सिंह साहब, सबसे पहले आपसे बातचीत करना इसलिए आ, शायद ज़्यादा मुफीद होगा कि आप वहाँ पर थे और आपसे बेहतरीन ग्राउंड रिपोर्ट जो है आ, शायद कोई नहीं दे पाएगा। जी Abhay Kumar Singh ji.
मैं अवश्य कहूंगा, लेकिन मेरा निवेदन है कि पहले माननीय सहस्रबुद्धे जी से एक प्रश्न पूछिए, फिर मैं आगे।
जी जी नहीं, मैं तो जस्ट आपसे <laughs> ये कहा कि वहाँ पर कितने लोग थे, आ, कितने देशों के राजदूत वहाँ पर थे, कितने शिक्षक थे और किस तरह से आपने उसे बनाया है, सजाया है और क्या विजन है, आप एक बार रखेंगे तो मैं उधर आगे जरूर बढ़ूंगा।
जी तो मैं आपसे अवश्य कहूंगा कि कितने लोग थे, आपने जो कहा कि संख्या की बात, तो अगर आप देखिए तो मैं समझूंगा कि हजार लोग तो मुझे दिखाई दे रहे थे जिस प्रकार से।
जी, जी,
हालांकि जो प्रेक्षागृह है उसमें इतना स्थान नहीं है, प्रेक्षागृह में तो हमारे यहाँ तीन सौ से ज्यादा लोग नहीं आ सकते थे, किंतु आप ये मानिए कि अगर दरअसल देखा जाए तो ये इतना भाव भावना से जुड़ा था कि मुझे तो हर पूरा शहर ही नजर आ रहा है। आज जितने लोग मुझे मिल रहे हैं वो इतने भावुक और इतने उत्साहित नजर आए हैं कि जगह जगह से फोन, जगह जगह से संदेश, पूरा क्षेत्र पक बिल्कुल पट गया है इस समारोह में, इस उत्साह में।
हम्म।
हमारी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे 20 लाख से ज्यादा जो विजिटर्स आए तो वो थोड़ी देर के लिए क्रैश हो गया वेबसाइट।
हम्म।
तो आप ये समझिए कि जो इसका प्रभाव है इस आज के इस दिवस का, इस उद्घाटन का, माननीय प्रधानमंत्री जी के संदेश का, उसने तो पूरा एक हलचल मचा दी है सब और। और शायद ये बहुत आवश्यक था, इससे ऊर्जा मिली है हमें। और कार्यक्रम अत्यंत ही, मैं कहूँगा, प्रभावशाली इस प्रकार से रहा है कि जितनी भागीदारी थी, चाहे श्रोताओं की थी चाहे वक्ताओं की थी, और सब ही का मन बोल रहा था और सब मन से बोल रहे थे।
हम्म। जी।
तो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का वक्तव्य तो आपने सुना, ये भी जो हमारे यहाँ एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर साहब का वक्तव्य था, बहुत अच्छा संदेश था।
हम्म।
और उसके बाद हमारे जो बिहार के मुख्यमंत्री माननीय नीतीश कुमार जी ने भी जो बोला, वो उन्होंने अपनी स्क्रिप्ट से डिविएट करके वो बड़े भाव से कहा और पूरी तरीके से ये कहा कि हम हर प्रकार से नालंदा के लिए जो कहेंगे हम देने को तैयार हैं।
हम्म।
तो ये भाव आ जाना, जागृत हो जाना, यही आधा बना देता है किसी कार्य को संभव कर देता है।
बिल्कुल। Vinay Sahasrabuddhe हमारे साथ में हैं। विनय जी, आप जो हैं ICCR के चेयरमैन भी रहे हैं और ये सवाल आपके साथ और ज़्यादा वाजिब सा हो जाता है कि जब नालंदा विश्वविद्यालय की बात होती है, उसके पुनर्जागरण की बात होती है, पुनर्स्थापना की बात होती है, तो किस तरह से एशियाई देशों के साथ भारत के सांस्कृतिक संबद्धता जो है उसको आप और ज़्यादा मजबूत होता हुआ देख रहे हैं?
जी, निश्चित तौर पर दो तीन बातें बहुत स्पष्ट रूप से उजागर हुई है। माननीय प्रधानमंत्री जी के भाषण में भी हमने सुना है कि हमारी जो ज्ञान की परंपरा है इसके पुनर्जागरण की ये आरंभ बेला है एक दृष्टि से प्रतीकात्मक रूप में, और इसलिए नालंदा विश्वविद्यालय यद्यपि ये बना था कुछ सालों पहले, मगर उसके इस भव्य ऐतिहासिक परिसर का उद्घाटन प्रधानमंत्री जी के कर कमलों से होना अपने आप में एक बड़ी बात है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा विषय है कि नालंदा हमारे दक्षिण पूर्व एशिया से अधिक निकट है और भारत का संबंध दक्षिण पूर्व एशिया से बहुत सदियों से रहा है।
हम्म।
तो हमारा जो एक लुक ईस्ट पॉलिसी है, जिसको हमने एक्ट ईस्ट पॉलिसी में तब्दील कर दिया, अभी मैं मानता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री जी का केवल एक्ट ईस्ट नहीं है तो अट्रैक्ट ईस्ट है। तो हम पूर्व को एक दृष्टि से आकर्षित करने की जो कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि पूर्व तो हम ओर देख ही रहा है, हम कई बार उसको देखते नहीं, तो हम उसको आकर्षित करने की जो एक मतलब प्रयासों की मालिका शुरू करना चाहते हैं, एक दृष्टि से मैं मानता हूं कि नालंदा उसमें एक बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा।
क्या बात। हम्म। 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 हम्म।
जहां तक सांस्कृतिक संबंधों की बात है, मैं हमेशा यह कहता आया हूं कि भारतीय संस्कृति और भारतीय संस्कृति का हर एक पहलू ये जनतांत्रिक परंपराओं का एक अलग अलग रूपों का एक एक दृष्टि से समूह है।
हम्म। हम्म।
और इसलिए नालंदा यूनिवर्सिटी में मेरा तो अपना मानना है कि वहां पर एक स्कूल ऑफ डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी भी होना चाहिए, जिसमें जनतंत्र के बारे में अध्ययन हो। हम मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहते हैं, जो बिल्कुल सही है। तो मदर ऑफ डेमोक्रेसी से विश्व के जनतांत्रिक देशों को जो प्रेरणा और पाथेय मिलना चाहिए, वो देने का काम भी मैं मानता हूं कि नालंदा के माध्यम से होगा।
हम्म।
दूसरा है कि हमारी, मतलब ये सारा कहने के पीछे कारण यह है कि हमारी जो परंपरा है वो मुख्य रूप में ज्ञान की परंपरा भी है। हमारे अध्यात्म में भी ज्ञान मार्ग, कर्म मार्ग और भक्ति मार्ग कहा गया है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो ज्ञान मार्ग ये एक दृष्टि से आध्यात्मिक जो एक उन्नयन की प्रक्रिया है उसका एक महत्वपूर्ण पहलू है। तो हम इसको केवल मटेरियल साइंस के रूप में, एक मटेरियल नॉलेज के रूप में देखते नहीं, हम मनुष्य मात्र की उन्नत अवस्था का एक मार्ग इस रूप में इसको देखते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस दृष्टि से अगर हम देखें, तब जब विश्व सब जगह एक बिखराव की स्थिति आई है, ऐसे सारे वातावरण में मैं मानता हूं कि भारतीय संस्कृति, भारतीय संस्कृति का अभिन्न अंग रही ज्ञान की परंपरा, इनको आगे बढ़ाते हुए हमारी संस्कृति के प्रति एक सही आकलन निर्माण करने में नालंदा विश्वविद्यालय नई भूमिका अधिक कारगर ढंग से निभा पाएगा, ये मेरा विश्वास है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। डॉक्टर सिंह, एक सवाल मैं आपके साथ करना चाहूंगा जो इसी तारतम्यता के साथ मुझे लग भी रहा है। Vinay Sahasrabuddhe ने एक बात कही और उन्होंने इच्छा जताई कि भारत को मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है, और अगर मैं सही हूं तो ये विश्वविद्यालय जो है उसी वैशाली गणराज्य की भूमि पर आता होगा, जहां जो अपने आप में बुद्ध के समय में एक गणराज्य था। आ, तो क्या आप जो Vinay Sahasrabuddhe ने जो इच्छा जताई है, क्या उस पर विश्वविद्यालय विचार करेगा और वहां पर डेमोक्रेसी को लेकर और डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करने को लेकर, डेमोक्रेसी के प्रकारों को लेकर, डेमोक्रेसी में जो लोगों का पार्टिसिपेशन है उसको लेकर, जिसको हम रियल डेमोक्रेसी तक हम कह सकते हैं, जनभागी लोकतंत्र कह सकते हैं, क्या हम उस दिशा में इस विश्वविद्यालय की नींव में जो बहुत सारे पत्थर होंगे उनमें से क्या हम इस बात को भी रख पाएंगे?
जी, जैसा विनय सर ने जो अभी कहा ये बहुत ही सही है, और इन्हीं के मार्गदर्शन में और सहयोग से इसी नालंदा विश्वविद्यालय में इस विगत वर्ष में एक बहुत बड़ा कार्यक्रम हुआ था, एक बहुत बड़ा आयोजन था वो, जो वैशाली मदर ऑफ डेमोक्रेसी से कनेक्टेड था, और विशेषकर भारत ही गणतंत्र व्यवस्था, प्रजातंत्र की जो भूमि है, इसको सेलिब्रेट किया था।
हम्म।
और ये बहुत सफलता, बहुत बड़ा
उसे वैशाली फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी कहा गया।
जी, festival festival of democracy sir. और उसमें जो चर्चा, बहुत अच्छी अच्छी बातें हुई थी, इतना बड़ा आयोजन था कि अब आ, हम सब लोगों को उसको याद है। और जो इतनी अच्छी बातें उठी थी उसमें यही बात थी कि घर से लेकर और पूरा देश तक हर स्तर पर जिस प्रकार का हमारे यहाँ एक डेमोक्रेटिक परंपरा रही है उसकी चर्चा रही है। क्योंकि डेमोक्रेसी सिर्फ एक ये नहीं कि पॉलिटिकल लेवल पर सोचिए, राजनीतिक लेवल पर सोचिए, ये विचारधारा हमारे यहाँ जो वादे वादे जायते तत्व बोधा सर ने कहा था उसमें, और उसमें उसके द्वारा हमारे हम लोग विचार विमर्श करते हैं, विचारों का हम लोगों का भेद मतभेद का कोई द्वेष भाव से नहीं होता।
हम्म। जी।
तो ये सर ने जो कहा था, ये विचार सर ने दिया था, सोचा जा रहा था हमारे यहाँ। अभी इस पर आपको ये बताएं, हमारे यहाँ एक सेंटर फॉर पीस स्टडीज है, conflict resolution and peace studies. मैं सोचता हूँ कि कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन पीस स्टडीज से पहले उसमें डेमोक्रेसी आना चाहिए, centre for democracy and then democracy है तो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का पहला माध्यम तो वही है, और उसके बाद तो ये बहुत अच्छा विचार सर का है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हम लोग इसको अपने यहाँ जिस प्रकार से हमारे अकादमिक समितियां होती हैं उसमें इसको रखकर और उसका गंभीर अध्ययन और करेंगे, और शायद केस स्टडीज भी लेंगे उसमें कि किस प्रकार से समाधान दिए जा सकते हैं वैश्विक समस्याएं, चाहे वो किसी राज्य सीमाओं के बीच की हो, चाहे वो किसी नदियों के जल से लेके हो, पर वहां डेमोक्रेटिक वे ऑफ किस प्रकार से इट कैन बी इम्प्लीमेंटेड ये देखा जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। विनय जी, एक बात ये भी है, आ, एक एक सवाल आपके साथ भी, आ, मैंने ऐसा सुना है कि वहाँ पर जब वैशाली गणराज्य की बात होती थी तो वहाँ पर करीब 7,700 के आसपास, 707 के आसपास कुटुंब थे और हर कुटुंब का प्रतिनिधि था, और जब निर्णय पूरे राज्य के बारे में कोई करना होता था तो इनकी एक आम सभा होती थी, और इस ये सभा जहाँ होती थी वो तालाब अभी भी वहाँ पर है, और ये एक ऐतिहासिक प्रमाण है इस चीज़ों को लेकर के।
तो सर का तो बहुत रियली
इसको लेकर के आप कितना कंफर्म हैं, हमारे दर्शकों को बता पाएंगे?
देखिए, मैंने इस विषय में इतना भी मतलब अध्ययन नहीं किया है कि मैं उस तालाब से जुड़ी हुई जो कथाएं हैं या किंवदंती है, जो भी होगा, मैं मानता हूं कि एक बात तो सही है कि हमारे देश में अगर आप हमारी कहावतों को भी देखें तो उसमें भी जनतांत्रिक प्रक्रिया की झलक आपको मिलती है। मैं महाराष्ट्र से आता हूं, मराठी में हमारे यहाँ एक कहावत है कि पांचा मुखी परमेश्वर, मतलब जब पांच लोग एक दिशा में बा, बात करते हैं, एक पद्धति से सोचते हैं, तो डिविनिटी होती है, उसमें परमेश्वर होता है।
हम्म हम्म
हमारे यहाँ कर्नाटक में अनुभव मंडपम की एक परंपरा रही, जिसके बारे में हम सब जानते हैं कि कैसे महात्मा बसवेश्वर ने वहां पर जनतांत्रिक परंपरा को कायम किया था।
हम्म हम्म
छत्रपति शिवाजी महाराज की मैं बात करूं, उनका भी वही रवैया था। तो इस दृष्टि से अगर हम देखें तो यहाँ पर जब राजशाही थी, जब सम्राट लोग काम करते थे, तब भी कहीं ना कहीं जनतांत्रिक प्रक्रिया का एक सम्मान उसके अंदर होता रहा है।
हम्म
तो इस दृष्टि से मानता हूं कि जनतंत्र, जो कि माननीय प्रधानमंत्री बार-बार कहते आए हैं, हमारे रगों में है, हमारे खून में है। और ये केवल यहाँ पर संसद है इसलिए, यहाँ पर चुनाव होते हैं इसलिए, यहाँ पर पक्ष विपक्ष है इसलिए, इसलिए जनतंत्र है, ऐसा मानना मैं मानता हूं कि बहुत ही सतही स्तर का विचार है। हमारा जनतंत्र हमारी संस्कृति का अभिन्न अंग है, क्योंकि यहाँ पर हमारी संस्कृति मुख्य रूप में एक दृष्टि से आध्यात्मिक जनतंत्र को परिभाषित करती है।
हम्म बिल्कुल। डॉक्टर अभय, यहाँ पर एक बात और है, मुझे लगता है हमारे दर्शकों को आज के दिन जो नालंदा विश्वविद्यालय है उसका जो अतीत है उसको भी एक बार बताया जाना चाहिए, समझाया जाना चाहिए कि ये अतीत कितना विशाल रहा होगा। मैंने जैसा कि थोड़ा सा तो जिक्र किया था कि दस हजार विद्यार्थी, दो हजार छात्र, और आज भी वो यूनेस्को की धरोहर है। बुद्ध और महावीर जिसके प्रांगण में जिन्होंने विश्राम किया हो, ठहरे हों, नालंदा जिसे तीन तीन बार जलाने का, खत्म करने का प्रयास किया हो, फिर भी सात सौ साल तक ये विश्वविद्यालय अपनी सेवाएं देता रहा निर्बाध तरीके से। मैं मान सकता हूं कि कुछ जो मतांध या धर्मांध लोग हैं वो मंदिर या मस्जिद किसी एक ठीक है धार्मिक स्थल को वो तोड़ सकते हैं, लेकिन एक विश्वविद्यालय को तोड़ना ये ये ऐसा ये एक्ट क्यों किया गया होगा, और वो भी तीन तीन बार?
जी हाँ, मैं आपसे यही कहूंगा सबसे पहले कि नालंदा का विध्वंस होना ये विश्व के लिए एक त्रासदी थी, बहुत ही बड़ी दुर्घटना थी, बहुत ही जिसके जिसका पाप जो है वो विश्व ने सदियों झेला है।
हम्म
और शायद ये विश्व युद्ध वगैरह का जो दौर आपने देखा और जो कॉन्फ्लिक्ट जितनी आपने देखी है, अज्ञानता में भ्रष्ट होना, चाहे पूंजीवाद के दोष रखें, ये सब कुछ उसी का पाप का हम लोगों ने भोगा है सदियों तक।
नालंदा से पहले देखिए क्या था, ज्ञान तो हमारे यहाँ परंपरा बहुत पहले से थी, और आपने जैसे जिक्र किया वैदिक काल से गुरुकुल सिस्टम थे, तक्षशिला में ज्ञान का केंद्र था, पर पहला ये प्रयोग जो बिहार में था ये इसको संस्थागत करने की बात थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
ज्ञान के केंद्र को संस्थागत करना, एक इंस्टीट्यूशनलाइज करना, एक बोर्डिंग एंड लॉजिंग जैसे आपने कहा रख कर एक हॉस्टल, एक रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटी बनाया जहां लोग आकर अपने विचार देंगे, पढ़ाएंगे, शिक्षण, ये व्यवस्था अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज थी।
हम्म।
अब आप मजे में अगर सोचे कोई इसको कि ये तो हॉस्टल था, हॉस्टल नहीं था, वो एक बहुत पवित्र स्थान था जहां पूर्ण कालिक जो लोग अध्ययन में लगे थे, निरत थे, निरत थे, उनको सोचने के अलावा और कुछ नहीं था।
हम्म।
वो सिर्फ उसी संवाद में, उसी विवाद चिंतन में ही रहते थे। और एक गंभीर चिंतन का इस केंद्र में आप सोचिए कि क्या अच्छी बात थी।
बिल्कुल।
मैं आपको यही बताऊंगा, हमारी जो परंपराएं हैं, एक शासक, एक सम्राट इसकी स्थापना करता है, अनुदान देता है, ज्ञान देता है और पात्रता देता है, उसको स्थापित करता है।
हम्म। हम्म।
उसने एक बार किया, उसके बाद अन्य लोगों ने, अन्य शासकों ने भी किया, गुप्त वंश के ही, उसके बाद गुप्त वंश के बाद पाल वंश ने भी किया, महान हर्षवर्धन जी ने, उन्होंने भी इसको दिया जो कि कन्नौज से थे। लेकिन चलाया किसने?
हम्म।
800 वर्ष भिक्षुकों के स्वभाव रखने वाले शिक्षकों ने चलाया, जिनको, जिनको उस प्रकार के भौतिक सुखों की जरूरत नहीं थी, आवश्यकताओं की पूर्ति की जरूरत थी।
बिल्कुल।
और उनके उसमें आप देखिए दूर दूर से आए हैं, 17 मास्टर्स का जिक्र किया जाता है वहां पर, चाहे वो नागार्जुन थे, आर्यदेव थे, बुद्ध पालित थे, और असंग थे, अतीश थे, बहुत लोगों के नाम आते हैं।
हम्म।
ये सब कैसे माने जाते हैं? संत माने जाते हैं। तो ये विद्वान वहां बैठकर कोई अपने भौतिक सुख या कोई अपनी पूंजी या ऐसे विचारों से नहीं थे, ये तो त्याग के लोग थे, त्याग की मूर्तियां थे।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे लोग इसको चलाते हैं 800 वर्ष, और साथ ही साथ सम्राट के समय से और बाद तक सहयोग इसको मिलता है पूरा क्षेत्र के समाज का। वो पूरा समाज अपना दायित्व समझता है, क्योंकि एक सम्राट ने अगर डिक्री कर दिया कि हमने इतने गांव का ग्रांट इनको दे दी, लैंड ग्रांट दी, पर वर्षों तक वो माना गया, वो निर्णय माना गया।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। मतलब ये हमने देखा एक तरह से कि तर्क, तलवार का काम जो है वो तर्क से भी हो सकता है, विवाद जो है वो संवाद से भी सुलझ सकता है।
जी
और शायद इसीलिए राष्ट्रकवि दिनकर ने इस पूरी की पूरी जो ये एक परंपरा थी, पूरा का पूरा जो एस्टेब्लिशमेंट था, जब ये खंडहर में तब्दील हुआ तो उसकी स्मृति में जो उन्होंने कुछ लिखा वो कुछ इस तरह से था कि यह खंडहर किस स्वर्ण अजिर का, धूलों में सो रहा टूटकर रत्न शिखर किसके मंदिर का, यह किस तापस की समाधि है, किसका यह उजड़ा उपवन है, यहां कौन है रुक रुक कर जिसको रवि शशि नमन किए जाते हैं, जलद जोड़ते हाथ और आंसू का अर्घ दिए जाते हैं, प्रकृति यहाँ गंभीर खड़ी किसकी सुषमा का ध्यान कर रही कर, हवा यहाँ किसके वंदन में चलती रुक रुक ठहर ठहर कर, है कोई इस शून्य प्रांत में जो यह भेद मुझे समझा दे, रजकण में जो किरण सो रही उसका मुझको दरस दिखा दे।
जी।
और इतिहास से उन्हें उत्तर मिलता है उन्हें, कल्पने धीरे धीरे गा, यह टूटा प्रसाद सिद्धि का महिमा का खंडहर है, ज्ञानपीठ यह मानवता की तपोभूमि उर्वर है, इस पावन गौरव समाधि को सादर शीश झुका, कल्पने धीरे धीरे गा। तो कुल मिलाकर राष्ट्रकवि दिनकर ने जो ये श्रद्धांजलि, जो ये भावांजलि उस समय दी थी, अगर दिनकर आज होते तो वो एक बार फिर से एक और कविता लिखते और वो कविता भारत के भावी भारत के नए भारत की ओर इशारा कर रही होती। और इसी इशारे के साथ हमारा भी समय हो चला है। दोनों हमारे मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, वो हमारे साथ जुड़े, और मुझे भी इजाज़त दीजिए आज के मुद्दे में फिर मिलेंगे। नमस्कार।